हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने वीबो वाई 56 Android वाइल फोन में आप जो है Smart Answers Setting को आपना Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह Smart Answers Setting जो हैना Enable होने के बाद इस Setting कैसे काम करती है आज के इस video में मैं आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप ये video को हम स्टार्ट कर लेटे सबसे पारे तो आपको अपने male phone में setting page आपको open करना है setting page को open करने ज़ेए अपने male phone में setting page में आपको नीचे आना है या पर आपको ये option मिलेगा shortcut and accessibility इसे आपको select करना है ठीक है इसके अगले पेज में आपको नीचे यह option मिलेगा smart motion smart motion पर select करना है ठीक है इसके अगले पेज में आपको यह option मिलेगा smart calling smart calling पर select करना है smart calling के इस page में आपको नीचे यह option मिलेगा smart answer smart answer के इस option के ठीक सामने आपको यह बटन दे रहा है ना इस बटन को tap करना है तो यह बटन आपका blue color में on हो जाएगा यानि कि आपके setting इस तरीके से enable हो जाएगी अभी setting जो है enable होने के बाद ही setting कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूँ देखे आपके mobile phone पे कोई भी incoming call आएगा कोई भी call आएगा तो आपको जो है आपके mobile phone के screen पे green color का button दिखाई देता है receive करने का उस बटन को आपको दबाने की बिल्कुल भी ज़रुत नहीं है अगर कोई भी call आएगा आपके phone पे तो आपको phone को सिर्फ हाथ में पकड़ना है और अपने कान के पास ले जाना है कान के पास ठीक है तो जैसे आप अपने कान के पास ले जाएंगे अपने phone को तो आपका जो call है जो आ रहा होगा वो आपका automatic receive हो जाएगा automatic pick up हो जाएगा तो इस setting जो नहीं smart answer setting यह इस तरीकी से काम करती है आपके mobile phone में ठीक है अब मैं आपको नहीं यह भी बता जाता हूँ कि कैसे आप इस smart answer setting को अपने mobile phone में आपना shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए आपको करना है क्या होगा तो आपको जो नहीं नीचे की साइड में यह option आपको शो जाएगा smart answer का इसे आपको select करना ठीक है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में